छः हज़ार रुपये लेकर हमने ट्रेडिंग स्टार्ट किया ना हमारे इस ट्रेडिंग जर्नी पे कौन से दिन मेरे को प्रॉफिट होता है कौन से दिन मेरे को लॉस होता है मेरे ट्रेडिंग के पीछे क्या लॉजिक रहता है, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताते हैं। एंड इस छः हज़ार रुपये को मैं जो है छः लाख तक लेके जाने वाला हूँ। एंड ये हमारा इस ट्रेडिंग जर्नी का एपिसोड नंबर है सेवेंटी एट। सो आज के दिन हम लोगों ने कैसे क्या प्रॉफिट किया, लॉस किया, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताते हैं। बट उससे पहले आप सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार अपने ओर से एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। एंड कोई भी भाई अगर चैनल पर नए हो, आपको मेरा ट्रेडिंग जर्नी ट्रेडिंग सीरीज पसंद आ रहा है, देन आप लोग चाहो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। वैसे ये टोटली आपका पर्सनल चॉइस है। ओके, तो लास्ट डे हम लोगों ने जब वीडियो बनाया था उसके बाद मेरा कैपिटल बना था आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये। तो यही आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये लेके आज हम लोग ट्रेड करने वाले हैं। एंड आज है दोस्तों 6 मार्च का दिन कैसा जाता है वो भी आप लोगों को दिखाते हैं। आज का मार्केट अगर आप लोग नोटिस करोगे तो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग था। देखिए मेरा स्टार्टिंग से व्यू तो था कॉल साइड पे, बट मैं सही जगह पे अपना ट्रेड जो है आज एग्जीक्यूट नहीं कर पाया, मैंने कुछ गलती किया जिस कारण से आज मैं थोड़ा सा लॉस में हूँ। कैसे क्या वो हुआ वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। बट आज के ट्रेड के बारे में चीज़ों बताने से पहले एक और चीज़ मैं बता दूँ, मैं लास्ट डे मतलब कल, कल भी मैं ट्रेड किया था, लेकिन कल मैं वीडियो इसलिए नहीं डाल पाया था क्योंकि मैं थोड़ा सा बाहर था, बाहर गया हुआ था, था गया हुआ था, तो इस कारण से मैं वीडियो जो है कल नहीं अपलोड कर पाया था। कल भी मैंने 150 का लॉस किया था। अच्छा एक चीज़ आप लोगों को और बता दूं, जो भी नए व्यूअर्स हैं उन लोगों के लिए, मेरा डेली का प्रॉफिट करने का लिमिट रहता है 300 एंड डेली का लॉस का भी लिमिट रहता है मेरा 150। मतलब डेली का मेरा 150 लॉस हो जाए तो मैं उस दिन और ट्रेड नहीं करता हूँ। एंड मेरा डेली का वन, सॉरी, 300 प्रॉफिट हो जाए तो उसके बाद भी मैं कोई भी ट्रेड और सेम डे पे नहीं प्लान करता हूँ। ये मेरा एक छोटा सा रिस्क टू रिवार्ड रेशियो मैं फॉलो करता हूँ। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए लास्ट डे हम लोगों ने एक ट्रेड किया था। देखिए लास्ट डे ट्रेड का मैं एक जल्दी जल्दी में एक छोटा सा लॉजिक सिंपल बता देता हूँ, मैंने कहाँ पे गलत हुआ वो चीज़ हो सकता है कि मेरे वीडियो से आप लोगों को सीखने को मिले। तो लास्ट डे मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि मार्केट ने 22,300 पे, लास्ट डे का बात करो, फाइव फिफ्थ मार्च का बात करो, आज का ट्रेड इसके बाद बताता है, ठीक है। लास्ट डे मतलब, अ, 6 मार्च को मैंने देखा कि 22,300 पे हेवी जो है कॉल राइटिंग हो रखा है, मतलब 22,300 से मार्केट या सॉरी पुट राइटिंग हो रखा है, मतलब मार्केट यहाँ से अप जाने का चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। ये चीज़ मैंने नोटिस किया। एंड इसके बाद, इसके बाद क्या हुआ, कैंडल जैसे नीचे लो लगाया, लो लगाने के बाद मैंने एंट्री बनाई अपनी, अपनी मैंने एंट्री बनाई, इस जगह पे एंट्री बनाई, एंट्री एकदम परफेक्ट थी, यहाँ तक में मुझे 6 पॉइंट अब आराम से मिल जाता। लेकिन गलती क्या किया मैंने, एंट्री बनाते वक्त मैंने गलती से, मैं ऑल टाइम मतलब ज़्यादातर टाइम, ज़्यादातर टाइम नहीं मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है, मोस्ट ऑफ द टाइम मैं एट द मनी चूज़ करता हूँ ट्रेड लेने के लिए। आउट ऑफ द मनी पे चले जाओ तो उसमें ज़्यादा बढ़ता नहीं है, इस वजह से आउट ऑफ द मनी को इग्नोर करता हूँ थोड़ा सा। एट द मनी ज़्यादा प्रेफर करता हूँ ताकि थोड़ा बहुत जल्दी बढ़ जाए, और इन द मनी इसलिए नहीं जाता क्योंकि इन द मनी में वॉलिटिलिटी बहुत ज़्यादा रहता है एंड उस वॉलिटिलिटी की वजह से एस एल हिट होने का चांसेस भी बहुत ज़्यादा रहता है। ऊपर से मैं बहुत छोटा एस एल के साथ काम करता हूँ, जैसे कि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया, मेरा एस एल का साइज ओनली वन फिफ्टी रुपीज़ का रहता है, मतलब मैं निफ्टी में अगर कहूँ तो ओनली तीन पॉइंट का, ठीक है। तो इसी चीज़ में थोड़ा सा गलती हो गया। कल मैंने गलती से आउट ऑफ द मनी का एक जो है प्रीमियम चूज़ कर लिया था, ज़्यादा बहुत ज़्यादा आउट ऑफ द मनी भी नहीं, जस्ट एटीएम के नीचे वाला ही, ठीक है। तो आउट ऑफ द मनी की वजह से क्या हुआ, मार्केट थोड़ा सा अप तो गया, यहाँ तक तो गया कैंडल्स, ये देख सकते हो मेरा एंट्री हुआ था इस बड़े से रेड कैंडल में, ठीक है। एंट्री हालांकि मेरा थोड़ा सा गलत हुआ था, एंट्री मुझे ऑलमोस्ट इस जगह पे करनी चाहिए थी, बट एकदम नीचे वाला हिस्सा पकड़ना वो भी तो एकदम पॉसिबल नहीं होता ना, कभी कभार थोड़ा बहुत अप डाउन हो जाता है। तो इस वजह से थोड़ा सा ऊपर मेरा एंट्री हुआ, एंट्री थोड़ा सा मेरा गलत था। गलत होने की वजह से क्या हुआ, मैंने होल्ड किया। होल्ड करने के बाद ये ऊपर तक तो जा रहा था, लेकिन तीन रुपये प्रीमियम के ऊपर तीन रुपये चार रुपये मुझे ऐसा प्रॉफिट दिखा रहा था, पाँच रुपये तक भी मुझे प्रॉफिट देखने को मिला था, लेकिन मेरा टारगेट जैसा बताया छः सौ रहता है, तो मुझे छः रुपये तक मिल ही नहीं रहा था। तो इस वजह से मैंने वेट किया एंड वेट करने के बाद ये चौथा जो कैंडल है ना, इसमें मेरा एसएल जो है हिट कर दिया। यहाँ पे तीन पॉइंट का एसएल था, इजीली हिट हो गया। तो इस वजह से मैं हो गया मार्केट से बाहर और मेरा वन फिफ्टी का एसएल, ये लास्ट डे का कहानी था, ठीक है। तो आज क्या हुआ, आज मैंने कैसे ट्रेड्स प्लान किए वो मैं आप लोगों को अब बताता हूँ। आज का मार्केट आप लोग देख सकते हो, निफ्टी अपना All Time High पे ट्रेड कर रहा है। इस जगह पे निफ्टी इससे पहले कभी भी नहीं पहुंचा, आज जिस जगह पे है ऑल टाइम, आज मार्केट All Time High लगाएगा। ये स्टार्टिंग का मार्केट देख के कोई नहीं बता सकता। आज का मार्केट इतना बकवास मार्केट था स्टार्टिंग में, फर्स्ट हाफ, ये देख के किसी को लगेगा ही नहीं कि आज का मार्केट All Time High भी लगा सकता था, बट अब लगाया है। तो इसमें मेरा एक बहुत अच्छा, आज का मार्केट में मेरा एक बहुत अच्छा ट्रेड था, लेकिन मैंने ट्रेड को थोड़ा एग्जीक्यूशन में मेरा गलती हो गया, जिस कारण से मैं हो गया लॉस में। देखिए मेरा ट्रेड का टाइम पहले सबसे पहले आप लोगों को दिखा दूं। मैं ट्रेड करने के लिए चलता हूँ, ऑर्डर्स पे चलते हैं, ठीक है। ऑर्डर्स पे आप लोगों को दिखेगा कैंसिल कैंसिल कैंसिल, ऊपर का पाँच एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ ऑर्डर कैंसिल देखने को मिल जाएगा। इन कैंसिल का मतलब पता है क्या हुआ, मैं आप सभी को पता है कि मैं एंट्री करता हूँ लिमिट प्राइस में, मैं लिमिट प्राइस में एंट्री करता हूँ। लिमिट प्राइस में एंट्री करने की वजह से <clears throat> मेरा डेली का जो लिमिट रहता है, मतलब डेली का 150 एसएल के बाद भी मेरा ना आज मन कर रहा था कि एक और ट्रेड लूँ, एक और ट्रेड लूँ, तो बस मैं ट्रेड प्लान कर रहा था और अंदर से कंट्रोल करके उसको कैंसिल कर रहा था। तो इसी वजह से अपने आप से मैं लड़ रहा था। हालांकि मार्केट से लड़ लेता तो आज एसएल मतलब बहुत ज़्यादा लॉस करके बैठ जाता। अपने आप से मैंने थोड़ा बहुत लड़ा है आज और अपने आप को बहुत मुश्किल से आज मैंने कंट्रोल किया। आगे से इस चीज़ को और भी स्ट्रिक्टली फॉलो करने की कोशिश करूँगा, लेकिन आज भी किया हालांकि मैंने फॉलो, कोई भी अपना रूल्स मैंने ब्रेक नहीं किया, बट ब्रेक होने ही जा रहा था, मैंने रोक लिया अपने आप को, ऐसा सीन हुआ। देखिए मैंने आज जो ट्रेड लिया था वो लिया था, आप लोग देख सकते हो आ, दस बज के एक मिनट पे, ठीक है। दस बज के एक मिनट पे मैंने लिया था सी साइड का ट्रेड, एट द मनी पे सी साइड का ट्रेड लिया था। दस बज के एक मिनट वाला कैंडल पे आप लोगों को लेके चलते हैं। ये है दस बज के एक मिनट वाला कैंडल, ठीक है। ये अगला जो ग्रीन कैंडल है, ये जो ग्रीन कैंडल आप लोगों को दिख रहा है ना, ये दस बज के एक मिनट वाला कैंडल है, ओके।
इस कैंडल के एकदम लो पे मैं एंटर करना चाह रहा था, लेकिन मेरा आज ना किस्मत ही ख़राब कह सकते हो आप लोग। ये कितना है निफ्टी का आप लोग देख सकते हो बाईस हज़ार तीन सौ, ठीक है, डिटेल्स में दिखा दूँ। ये देखिए निफ्टी का बाईस हज़ार तीन सौ का सी है, ठीक है, बाईस हज़ार तीन सौ का सी है, तो बाईस हज़ार तीन सौ का सी पे चलते हैं, बाईस हज़ार तीन सौ का सी यहाँ पे खोलते हैं। ओके देखिए यहाँ पे सीन देखिए, दस बजे वाला कैंडल पे, राइट, दस बजे वाला कैंडल कहा गया। ओ अरे यार, एम स्टॉक में ना आज चार्ट का थोड़ा सा इशू था तो इस वजह से नहीं दिख रहा, मैं ज़ीरोधा में दिखा देता हूँ आप लोगों को। चार सौ वाला नहीं, यहाँ पे तीन सौ वाला चाहिए हमको, तीन सौ, थ्री हंड्रेड, बाईस हज़ार तीन सौ का पी चाहिए, जिसका प्रीमियम आज तो पूरा बूस्ट हो गया। बाईस हज़ार तीन सौ का पी है, टू वॉच लिस्ट एंड यहाँ से ये देखो, ये देख सकते हो आप लोग, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में चलते हैं, ठीक है। देखिए दस बजे वाला कैंडल जो है वो देखिए कहाँ पे था, आ, यहाँ पे इस जगह पे, ठीक है। दस एक पे मैंने एंट्री बनाई अपनी, ठीक है, दस एक पे मैंने एंट्री बनाई थी इस कैंडल पे, ये वाला जो ग्रीन कैंडल दिख रहा है ना इस पे। और मेरा कितने का एंट्री बनाई थी वो भी देख लीजिए आप लोग, ऑर्डर बुक में देखिए, सेवेंटी एट का, सेवेंटी एट रुपीज़ में मैंने एंट्री बनाई थी। कैंडल किधर गया, ओ सॉरी ये दूसरा चार्ट खोल लिया मैंने गलती से, ये रहा सेवेंटी एट, मतलब इस जगह पे मैं इस पे एंट्री बनाया था। एक सेकेंड इसको बड़ा कर लेता हूँ तभी आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से जो है दिखा पाऊँगा। आ, इस कैंडल पे सेवेंटी एट पे एंट्री बनाया था, थोड़ा से के लिए मैं चूक गया, बस थोड़ा सा के लिए। ये रहा मेरा दस बजे वाला कैंडल, ठीक है, सेवेंटी एट मतलब सेवेंटी एट एकदम ऑलमोस्ट लो पे मैंने एंट्री बनाया था, ठीक है, एकदम ऑलमोस्ट लो पे मैंने एंट्री बनाया था, लेकिन इस चार्ट पे नहीं दिखा रहा, बट उस, उसके चार्ट पे दिख रहा है क्लियरली। क्या नाम है उसका, एम स्टॉक एम स्टॉक के चार्ट में दिखा रहा है, ज़ीरोधा के चार्ट में पता नहीं क्यों नहीं दिखा रहा। तो प्राइस थोड़ा सा और नीचे आया था, एक और स्पाइक मिला था हम लोगों को ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव तक का, ठीक है, सेवेंटी फाइव तक का एक स्पाइक। यहाँ पे एकदम लो पे मैंने एंट्री बनाया था, एंट्री मेरा बिल्कुल परफेक्ट था, कोई भी खराबी नहीं था मेरे एंट्री में, ठीक है। सेवेंटी फाइव पे मेरा, मैं ऑप्शन चेन का डाटा चेक करते हुए मैंने एंट्री बनाई थी अपनी, इस जगह पे एंट्री होती तो सीधा मुझे मिलता, टारगेट मिल रहा था यहाँ तक का, एक सौ बीस तक का, समझ रहे हो। बट यहाँ पे क्या गड़बड़ी हुआ, मेरा एंट्री होने के बाद ही थोड़ा सा नीचे आया, और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे आप लोग देखो मेरा एसएल कितने बजे हिट हुआ, तुरंत ही उसके सेवेंटी एट पे मैंने एंट्री किया, उसके बाद ही एक छोटा सा जस्ट स्पाइक मारा और उसमें मेरा सेवेंटी फाइव पे एसएल हिट हो गया। इसका टाइम देख सकते हो आप लोग, दस बज के दो मिनट पे, मतलब जस्ट अगले ही मिनट में, अगले मिनट में मेरा एसएल हिट हो गया। अदरवाइज मेरा ट्रेड का प्लानिंग बिल्कुल सही था, बस ये तीन कैंडल मुझे कैप्चर करने को मिल जाता, लेकिन वो चीज़ जो है <laughs> नहीं कर पाया। थोड़ा सा इसमें बोल सकता हूँ किस्मत ख़राब था, बस एकदम एक छोटा सा स्पाइक मारा और उसी स्पाइक में मेरा जो स्टॉप लॉस था वो ट्रिगर हो गया। और एग्जैक्ट जो ये स्पाइक था ना वो भी मेरा स्टॉप लॉस तक ही था, उससे ना थोड़ा सा नीचे ना थोड़ा सा ऊपर, उतना तक ही था और उतने में भी मेरा जो है काम तमाम हो गया। अदरवाइज़ आज मैंने एक बहुत अच्छा ट्रेड प्लान किया था, आप लोग देख ही सकते हो, मैंने आप लोगों को फुल्ली ऑर्डर दिखा दिया। मैं कोई झूठ बात है, मतलब बहुत सारे लोग ऐसे वीडियो बना देते हैं, ऐसा नहीं है। मैंने अपना पूरा जो ऑर्डर है ऑर्डर बुक खोल के दिखा दिया, मेरा एग्जैक्ट ऑर्डर का टाइम, एग्जैक्ट कौन सा मैंने प्रीमियम चूज़ किया था, क्या सीन हुआ मेरे साथ, ठीक है, आप लोग देख सकते हो। <clears throat> तो इसी चीज़ के चलते बस मेरा 150 का, जैसा कि मेरा डेली का टारगेट रहता है 150 का, उतना मेरा लॉस हो चुका है। डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन बोल रहे सॉरी, स्क्रीन पर आप लोगों को मेरा जो आज का पीएनएल है आज पूरे दिन का, वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ऊपर नीचे वाले चीज़ों को इग्नोर कीजिएगा, जस्ट निफ्टी वाला देखिए, इसमें देखिए 150 का आसपास जो है लॉस, तीन पॉइंट का मैंने वो किया, <clears throat> तीन पॉइंट का मैंने एसएल दिया, तो इतना मेरा आज का लॉस बना। बाकी आप लोगों का ट्रेड्स कैसा गया कमेंट करके बताना। और हाँ, जाने से पहले एक और चीज़ मैं बता दूं, अगर यही ट्रेड मैं ज़ीरोधा या धन के थ्रू लेता, मेरा आज का टोटल लॉस होता टू हंड्रेड, क्योंकि वन फिफ्टी रुपीज़ तो मेरा नॉर्मल लॉस हुआ और पचास रुपये तो ब्रोकरेज लग जाता, क्योंकि ज़ीरोधा या धन में तो पचास रुपये पर ट्रेड ब्रोकरेज लग जाता है। तो आप लोग भी ऐसे ब्रोकरेज ब्रोकरेज से परेशान हो तो डेफिनेटली एम स्टॉक पे अकाउंट खोल सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को एम स्टॉक का लिंक जो है मिल जाएगा। और एम स्टॉक में अकाउंट खोलते वक्त आप लोगों को शुरुआत में हज़ार रुपये पे करना है एंड उसके बाद लाइफ टाइम जो है आपका ब्रोकरेज फ्री रहेगा। तो आप में से भी कोई भाई इंटरेस्टेड हो देन डेफिनेटली एम स्टॉक पर जाके अकाउंट बना सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक दिया गया है। ओके, बस आज का वीडियो इतना ही है। बाकी आप लोगों का प्रॉफिट लॉस क्या हुआ कमेंट करके बताना। आगे मिलता हुआ फ्रेश न्यू वीडियो साथ, तब तक के लिए स्टार्ट एंड बाय बाय।